हेलो नमस्कार मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम एंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए खिती से जूड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूं इस वीडियो में मैं आज आपको पताता हूँ कि बाजरा की बज़ये के समय कौन कौन सी इसाफदा ने रखे जिससे कि 20 गाउट कौन 103 तक हो जिससे किए कम ख़र्च वइक में ज्यादा से ज्यादा फ़सली पैदावार परापत हो जिससे कि हमें अच्छिन परापत हो इस वीडियो को अंतक जुरूर देखे ताकि आपको खेती से जुड़ी से भी जानकरी पराप्त हो अगर आप चैनल पर नए हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर तथा चैनल को सब्सक्राइब जुरूप करें ताकि अन्य किसानों को खिती से जुड़ी सभी जानकरी पराप्त हो और आने वारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे चलो चली ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं हेलो, नमस्कार, सभी किसान वा योका इंडियन टैक्निकल फार्मिंग में आज आपका स्वागत है अज मा आपको चाशे मं चुरस्थी प्वाइनेर की हईबराड किसम है यह किसम खरीब और जयाद के लिए उपयूकत है और याशुका सैन करने की समतार रखती है इसके फोद तक रहती है तथा इसका फोदा लग बग कर टाई तक पूरी तरह रहा रहता है यहाई वराइटी 75 से 82 में पककर त्यार हो जाती है इस वराइटी का तन्हा मजबूत 33 गैरा तता फैला हुआ होता है 6M 84 पूराइटी का सिटा रोईदा दानों से कसा हुआ इसकी सिट्टे की आइट 35 सेंटिमेंटर होती है और यही एक समामनुचाही की होती है 6M 84 पूराइटी की पैदावार की बात करें तो इसकी पैदावार की समता 32 से 35 की उन्टल परती एक्टेर होती है और इसके सुकेचाही की बात करें तो 80 से 90 की उन्टल सुक का अराचारा हमें देखने को मिलता है 6M 84 पूराइटी यह पूराइटी जोग्या और डाउनमिल्टी रोक के परती अवरोधी किसम है किसान साथियो 6M 84 पूराइटी अधिक पैदावार देने की समता रखती है इसकी बिजाई की हम बात करें तो पूर्दे से पूर्दे की दूरी 15 सेंटीमेटर और लाइन से लाइन की दूरी 15 सेंटीमेटर रखना होता है लगवग एक एकटेर में लगवग 2 लाख के करीब पूर्दों की जूर्ट होती है 6M 84 की वराइटी का दाना मोटा था बूरे रंगा होता है इसकी पैदावार अथ्छी होती है अगर आप ज़्यादा पैदावार लेना चाहता हो तो इसकी अगेती विजाई सुरू करें अगर आप इसकी पच्छेती विजाई करते हो तो इसकी पैदावार पर असर पड़ता है अगर मेरी याई है आपको वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और इंडियन टेक्निकल फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब करें जै ज्वान जै किसान धन्यावाद बाजरे की खेत्ती की पूरी जानकारी बाजरे की खेत्ती सिचित था ऐसी चैत्रों में की जाती है अधिक बाजरे का उच्पादों और लावे तो उन्नत टक्निके अपनाना आप सक्था है भारत दुनिया का अग्रनी बाजर उच्पादक देश है यहां लगबग 85 लाग एक देश के इसुषक थथा एसुषक छेत्रों में यह प्रमुक खाद्य है और साथ ही पस्ट्वों के पॉस्टिक चार उत पादन के लिए भी बाजरे की खेत्ती की जाती है पॉस्टन के दूश्टी से जहां इसके दाने में अपिशाकर्त अधिक प्रोटीन वसा मिलती है वह टीक उरजाओं नेके कार्न बाजरे को सर्दियां के मौसमें खाने में दिक उफ्योंग किया जता है बाजरा के चानराई में प्रोटीन, कैल्शिम, प्रॉस्टों और कनी जलवन उफ्योंग मातरा में यह ऐउं आइड्रोरसैनिक, अमल, सुरक्सित मातरा में पाया जता है बात के कुल बाजार शेतर का लगवग पिचासी पतिसक शेतर ऐसी चित है जिससे की मानसुगन की अनिस्तिता की तरह बाजरा की उत्पादक्ता में भी उतार चड़ाव रद्द है इसके तरीकत कुछ रोगों और किटों का प्रकोप यहों विग्यानिक तरीके से फसल परमद नहीं होने से इस फसल की पैदावार अन्य खरीब की अनाजवाली फसलों की तुलना में कम हो जाती है परंतो यदि सही किसम का चुनाओ और खित्ति के लिए उन्नत तक्निक के और पौद सरक्षन तक्निक के यहां अपनाए जाए तो बाजरा की पैदावार में लेखनी जानकारी का उलेख है बाजरे से जुड़ी खेती की हर जानकारी नंबर एक उप्यूकत समय नंबर दो खेत का चुनाओ नंबर तीन मिट्टी की जांच नंबर च्यार पाने की जांच भूमी वजलवायू नंबर पांच खेत की त्यारी नंबर चै फसल पत्तिया वा फसल च अबारगा परबंदन 12 बाजरे की कट्टाई 14 पाजरे की कडाई 15 बाजरे की बिज़ाई का समय आ गया है किसान उनत किसम की बिजाई कर मुनाफ़ा कमा सकते है संकर बाजरा का बिज हर साल नया लेकर ही बिजाई करे सिचित छेतर में आप इसकी मई मा में बिजाई कर सकते हो बाजरे की बिजाई जून मा से पंदरा जुलाई तक कर सकते है बिजाई से पुरो बिज को उपचार करना ना बूले उपचार के लिए 10 पतिस नमक के गोल यानि 10 लेटर पाने में 1 किलोग्राम नमक में बाजरा में बिज को थोड़ा थोड़ा डाल कर आज से इलाई चेपा के पिंड थता तेटते वे पदातों को निकाल का नश्ट कर दे इचे बेठे वे बारी बिजो को साप पानी से तीन से च्यार बार अच्छी तरह दोकर चाह में शुका लिए खेत का चुनाओ इसके बाद हम बाजरा की बिजाई के लिए खेत का चुनाओ करते हैं अगर पहले उस खेत में सर्शो की बिजाई की थी तो सर्शो के पानों को रोटा बटर की साहता से एक दो बार अच्छी तरह से जूताई कर दे ताकि सर्शो के पान अच्छी तरह मिट कि मिट्टी के जान्च सबसे पहले अपनी खेथ की मिट्टी की जान्च करवा लिए जिससे पहले हैं कि मिट्टी की मिट्टी पहुषकत नurarय को इतिया दी मिट्टी के जांच से हमें या पता चल जाता है कि इसका प्याचमान कितना है पाने के जांच अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तियमाल करते हैं तो यह सभी परकार की फसलों के लिए अच्छा है अगर आप बारिस के पानी से फसल की शिचाहिए करते हैं तो भी यह सभी फसलों के लिए अच्छा इसमें 20 गाउं कुर्ण लगबख 100% तक हो जाता है अगर आप टीवल के पानी से फसलों की विजाई करते हैं तो इस टीवल के पानी की जांस करवाना बहुत जुरूरी है अगर टीवल का पानी पिने में मिठा है तो इसमें पानी का PPM जादा हो सकता है और बीज अंकूर्ण के समय यह एक समस्या बन जाती है अगर पाने का पीपियम एक जार से कम है तो यह सभी परकार की फचलों के लिए उप्यूकता है और सभी परकार की फचलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज गांकूर्ण सोपर 30 से तक हो जाता है अगर पाने का पीपियम एक जार से जादा है तो इसमें बीज हम बात करते हैं बात करते हैं। भूम lange को सतुनेर निकास वाली करते हैं। ढूरस मीली मिटरी शेतरों में बलीब बातिक की जा सकती है 32-37 से ताबमान बाजरे के लिए उप्यूकत माना गया है यदि पुश्पन अवस्ता में वर्षा जाए या फारोशिस चाहि कर दी जाए तो फूल दूल जाने के कान बाजरे में दानों का अबराग कम हो जाता है बालियों में दाना ब फसल के साथ यदि दलननी फसल जैसे मूं, गुवार, अरर, मोट, और लोबिया को अंता फसल के रूम में बोया जाए तो ना के बाजरा के उतपाद में वर्षा होती है बलकि दलनों के कान मिट्टी की उरुपता में भी शुदार होता है और अत्रिक दाल उतपादन से कयों में भी वर्ध दिए होती है साथी दलन वरकी फसले अधिक नाईट्रोजन सितत्त खरण करती है जिसे मिट्टी में नाईट्रोजन बट जाती है फर सुरूप उरुपों से नाईट्रोजन कम देनी पड़ती है जिसे कर्शी के लाकत में बहुत कमी हती है फसल चकर बाजरा, चना, माटर, या मसूर, बाजरा, गहुया, सरसो, बाजरा, सरसो या गरिज सहमकाली, मोंग, बाजरा की उनतकिसमें अलग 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 है, जैसे राजस्तान, महाराष्ट, गुझरात, उतर पदेश, रियाना करनाठ्ट, अंदर पदेश, तमिलाड बाजों, लिए उनत किसमों का ही चुनाओ करना चाहिए क्योंकि ये कम समय वा कम कर्च में जादा से जादा उत्पादन देती है मैं बिजाई के लिए उपचारित बीज का ही प्रियोग करना चाहिए एक अंकड के लिए बीजगी माफतरा लग वग डेड़ से डाई किलो प्रियापत रहती है यह बीजगी वराइटी पर निर्बर करता है अगर आप संकर किसमों के बीजगी बिजाई करते है तो लग पग एक अंकड में डेड़ से दो किलोगराम वीजगी आप सकता होती है मैं बिजाई के समचारित वीजगी का ही इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि इसे रोग की स्वावना आने की कम रहती है जैसे रियाना के लिए अच्छी 10,च्छी 20,पूचा 423,पूचा 313,चचचचबी,233,चचचचबी,236,चचचचबी,166,चचचबी,166,चचचबी,177 वराइटी है अलग-अलग वराइटी है जैसे 6CM 90 है, पॉइन एर 6CM 88, पॉइन एर 6CM 80, पॉइन एर 6CM 80, चुजरान में 24, अलग-अलग वराइटिया है, यह आप अपने चेतर के हिसाब से प्रियोग कर सकते हैं, इसके बाद हमें अच्छी तरके से खेत की त्यारी कर लेनी है, गर्मियों में घरी जुताई करें उत्तम जालने निकास के लिए खेत को समतल कर लें, बाजरा की अच्छी पसल लेने के लिए एक जुताई मिट्टे पलटने वाली हल से करनी चीए, और इसके बाद दो तिन बार जुताई करके बुआई करनी चीए, दिमक तथा लटके पर कोप वाले चेतरों में 25 किलोग्र काम परती एक्टर की दर से फोरट अंतिम जुताई से पूरो डालने चीए, बाजरे की खेती सुन्य जुताई विद्धी द्वारा भी सबलता परूत की जा सकती है, इसलिए खेत को समतल करना था मिट्टी पर पूरो फसल के आउसे सो का आउरन करना लापर्द होता है, अब बात करते हैं फसल की बॉआई की ब्रानी छेदरों में मान सिन्म की पहली बारिस के साथी बाजरे की बॉआई कर देनी चीए, उतरी बात में बाजरे की बॉआई के लिए जुलाई का पर्त्म पकवार शुरुत्तम है, 25 जुलाई के बाद बॉआई करने से 40-50 किलो ग्राम पर्ति एक्टर पर्ति दिन पैदावार में नुक्सान होता है, बॉआई के लिए 55 किलो पर्ति एक्टर बीज गया सकता होती है, बाजरे की फसल 65-50 सेंटिमेंटर की दूरी पर कतारों में बोनी चीए, बॉआई के 10-15 दिन बाद यदि पोदे गने हो तो पोदों की की अधिक्तम पजली जा सकती है, फसल की रुपाई यदि मनसुन देरी से आए या किनी कार्णों से समय पर भुआई ना कर सके तो बाजरे की फसल को देरी से बोने के फिशा उसकी रुपाई करना अधिकला पर दो गया है, एक एक्टर से तर में पोद रुपाई के लिए ल सकताबाद पोद्दे की रुपाई मुख्य खेत में करनी चीए, जब पोद्दों को केरियों सुख़ड़े तब जोडों की सतिकम करने के लिए ध्यान रके की नर्शी में प्रह पतनमी हो, जहां तक संबह हो रुपाई वर्षा वाले दिन ही करनी चीए, बाजरे की रुपा प्रताम मान हो जाने पर भी फसल पर प्रतिकल परवावनी पड़ता है, रुपाई वाली फसल अपहिसा कर भाई वर्षा का सामना अच्छी तरह से कर लेती है, रुपाई के समय रोग गर्स्त कमजोर हो है, बेमेर पोद्दों को पचांकर ललग किया जा सकता है, इस प्रका के लिए नाइट्रोजन असी किलोग्राम परति एक्टर, फासपोर्स चालेश किलोग्राम परति एक्टर और पोटास चालेश किलोग्राम परति एक्टर प्रिया पतर है, अगर आप बिरानी चैतर में इसकी विजाई करती है, तो चालेश से साथ किलोग्राम नाइट्रोज सब्सक्राइब दोनों प्रिष्टियों में नाइट्रोजिंग की अद्धी मातरा और फास्पोस वह पुटाइब पूरी मातरा लगबग तीन से चार संटिमेंट का राई पर मिट्टी में डालने चाहिए नाइट्रोजिंगी सेश मातरा बुवाई से तीस से पैंतिस दिन बाद मिट्टी में उप्यूकत नमी होने की सिस्ति में करने चाहिए अगर आप बीज को उपचार करते हैं तो सबसे पहले राई जोबियम सबसे पहले भंगी साइट फिर अने सेक्टी साइट फिर राई जोबियम कल्चर से उपचार करते हैं 26 छेटरों में 1 से 2 दो आई बाजरे के कि जा सकते हैं यह आप 30 दिन के अंतराल पर कर सकते हो विरानी छेटरों में वर्शा के उपर नेरबर करती हैं अच्छी वर्शा होजाई तो फचल की छाई अच्छी हो जाती है जल परपंदन यद भी बाजरा की फसल मुक्यत परानी चेतरों में लिजाती है परन्तु फूल आते समय वादाना बंते समय नमी का उनातिक आनी पर दे है अता यदि शिचाय का सुरूत अपलो दो तो इन वहस्तों पर शिचाय करना लाप पर दोता है बाजरा जल बराव से भ परपंद और आफशक खर्पत्वार परपंदन बाजरा की फसल में खर्पत्वार नियंदन के लिए एक किलोग्राम एटराजिन या पेंडा मेली थान पचास से अन्सों से छट्सों लिट्र पानी में गोल मिला कर पती है एक्टरदस्क से चिटकाओ करना चाहिए यह चिट करते हैं किट परपंदन की नंबर एक दिमक नंबर दो तना मक्षी नंबर तीन सपेद लट दिमक इस पर को रोकने के लिए दो किलोग्राम परत्य अक्टर दर से कलोरिफाइस कापो दग की जड़ों में छटकाओ करे याल की वर्षा किसमा मिट्टे में मिला कर भी खेर दे तना मक्षी इसकी रोक्ताम के लिए 15 किलोग्राम परत्य अक्टर दर से आप फुरट इस्तेमाल कर सकते हो नमबर तीन स्पेद लट या लट पुद्धा की जड़ों काटकर फसल के विविन वस्ताओं में बाजरे को नुक्सान पुछाती है इसकी रोक्ताम के लिए फ्यूट राउन तीन परसेंट या फुरट दस परत्य सत दानों को 12 किलोग्राम परत्य अक्टर की दर से बाजरे कि बॉइक इसमें मिट्टी में डालना चाहिए अब बात करते हैं रोक परबंदन रोक परबंदन में मर्द रोमील आशिता औरकट होता है मर्द रोमील आशिता यह रूग भाली वारे रोग या डाउन मिल्डु के नाम से भी जाना जाता है इसकी रोक्ताम के लिए आप सहद जैसी च्पी बुंदे दिखाई दिती है सहद के समान दिखने वाले याप अधात को दिन वाद सुकर काड़ा पड़ जाता है इस जहरीले पर अरकट के नाम से जाना जाता है जो मानो और पुसों के लिए आनिकारक रहता है बाजरे की संकर की समों में यारोग अधिक पह खेत में रोग अस्त वालियों को काट का जला देना चाहिए विजों को दो ग्राम प्रती किलो ग्राम बीज की दर से बावश्टिन द्वार उपचारी करके ही बोई खड़ी फसल में रोग की रोख थाम के लिए बावश्टिन 0.1% का दो से तीन बार छटकाओ करे अब बात करते हैं बाजरा की पैदावार यह दि उपरोकत अधुनिक विद्य से बाजरा की फसल ली जाये तो इसी शेतरों में इसकी उपच तीस से पंतारीस क्यूंटल और 90 से 100 क्यूंटल सुकाचारा परती एक्टर पराप्त होता है और ऐसी चित अवस्ता में 20 से 30 क्यूंटल परती एक्टर दाना हुआ है साथ से सतर क्युंटक चुकाचारा मिल जाता है। बाजरे का बंडारन बाजरे के दानों को अक्सी तरह से दूम में शुकाई और दानों में नमे के मातरा आठ से दर पतिसत होने पर ही उप्युकस्तान पर बंडारन करें। अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो पर लाइक पर सेर्ट करना चैनल को स्ट्राइब जरूश रही है।